हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। बारह हज़ार ग्रामीण सेवकों की भर्ती, जी हाँ, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यूपी के लोगों के लिए एक अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है। प्रदेश में रोजगार के लिए युवाओं को सुनहरा अवसर उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, जी हाँ, उत्तर प्रदेश सरकार ने जी हाँ बारह हज़ार ग्रामीण सेवकों की भर्ती करने का फैसला लिया है। जी हाँ, कैसे होगी भर्ती परीक्षा? जी हाँ, बिना परीक्षा और बिना interview के ये होगी भर्ती परीक्षा। आपकी हो सकती है नौकरी, कैसे पा सकते हैं नौकरी, इसमें कैसे बन सकते हैं आप ग्रामीण सेवक, क्योंकि इस समय आप सभी को पता है कि लॉकडाउन चल रहा है और जो बाहरी लोग हैं, जो बाहर अभी तक निवास करते थे, प्रवासी लोग जब आए हैं अपने गाँव में, अपने शहरों में, तो वहाँ पे काफ़ी ही बवाल मचा है, अब काफ़ी विवाद उत्पन्न हो गए हैं। लगातार डायल 112 पे प्रेशर बढ़ रहा है। इसलिए उत्तर प्रदेश सरकार ने फैसला किया है कि ऐसे लोगों की भर्ती की जाए जिससे कि मतभेदों को सुलझाया सके, सुलझाया जा सके। काफ़ी लोग आप सभी को पता है कि लड़ झगड़ कर बाहर भाग जाते थे, लेकिन अब उन्हें वापस गाँव में आना पड़ा है, इसलिए विवाद क्या है काफ़ी बढ़ गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा इसी तरह के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। चलिए देखते हैं क्या है पूरी खबर। यहाँ पे आप देख सकते हैं लखनऊ से सीधे खबर है। कोरोना संकट की वजह से प्रवासी मजदूरों द्वारा अपने घरों की ओर रुख करने से गाँवों में आपसी विवाद के मामले में बढ़ोतरी होती जा रही है। इससे निपटने को प्रदेश पुलिस ने कमर कस ली है। गाँवों में बीट पुलिसिंग को बढ़ावा देने के साथ साथ ग्राम चौकीदारों के रिक्त पदों को भरने की कवायद भी की जा रही है। सूत्रों की माने तो डीजीपी मुख्यालय ने इस बाबत इस बाबत शासन से अनुरोध किया है कि ग्राम चौकीदारों के रिक्त चल रहे बारह हजार पदों को जल्द भरा जाए ताकि गाँवों में सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करने के लिए पुलिस की मदद मिल सके। दरअसल लाखों की संख्या में प्रवासी मजदूरों को घर लौटने के बाद गाँव में माहौल बदला है। रंजिश और आपसी विवाद के मामलों में बढ़ोतरी के बाद अधिकारियों ने गहन मॉनिटरिंग शुरू कर दी है। सूत्रों के मुताबिक यूपी 112 आपात सेवा में भी ऐसे मामलों में बढ़ोतरी की जानकारी मिल रही है। जल्दी होने वाले पंचायत चुनाव, जमीन को लेकर रंजिश, मनरेगा आदि की वजह से कई जगहों पर ग्रामीणों के बीच में संघर्ष आम बात होती जा रही है। इसी वजह से डीजीपी मुख्यालय ने समस्त जिलों के अधिकारियों से गाँवों पर खास ध्यान देने को कहा है। एडीजी कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार ने बताया कि हमारा पूरा फोकस बीट पुलिसिंग पे है ताकि कोई भी छोटी छोटी घटना को नज़रअंदाज ना किया जा सके। इस वक्त पुलिसिंग कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। तो करीब बारह हज़ार जो खाली पद चल रहे हैं ग्राम चौकीदारों को, उनके जल्द ही भरने का अनुरोध है और शासन पे इस पे मुहर भी जल्द लग जाएगी क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार कानून व्यवस्था पे फोकस करती है। तो ये बारह हज़ार आने वाले समय में आपके लिए बहुत सुनहरा अवसर होगा। इसमें परीक्षा भी नहीं होगी, interview भी नहीं होगा, इसके लिए एक समिति आपका चुनाव करेगी। तो आप सभी लग जाइए इसमें, क्योंकि ये बहुत ही सुनहरा अवसर है। यहाँ पे ठीक ठाक वेतन भी मिल जाता है प्रदेश सरकार द्वारा। तो ये एक सुनहरा अवसर हो अवसर हो सकता है युवाओं के लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। तो इस ये आप लग जाइए जुगाड़ में और इसमें आप नौकरी पा सकते हैं बिना परीक्षा के, बिना interview के। तो ये रही अपडेट आप सभी के लिए। जैसे ही अन्य अपडेट इस पे मिलेगी हम आपको तुरंत सूचित करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।